इस समय। चलिए हमारे एक्सपर्ट्स को शामिल करते हैं। किरण हमारे साथ जुड़ चुके हैं प्रिसीजन इन्वेस्टमेंट्स के। हाय किरण, गुड आफ्टरनून। सबसे पहले सेल पर ही आपसे राय लेना चाहूँगा। पाँच तारीख को एफ एस का ऐलान हो, हो चुका है अब, और ये स्टॉक अब गिराव दबाव इस समय दिखा रहा है। कोई ट्रेड इस समय आप करना चाहेंगे इस शेयर पे?
बेसिकली uh, इसने इस स्टॉक ने एक इन्वर्टेड हेड एंड शोल्डर का पैटर्न प्राइस पैटर्न किया है जिसका टारगेट ऊपर है, पर आज उस, uh, उस उसके नीचे हम ट्रेड करते हैं, नेकलाइन के नीचे ट्रेड करते नजर आ रहे हैं। तो ये पैटर्न एक फॉल्स ब्रेकआउट के का हिसाब दिखा रहा है। मेरे ख्याल से इसके निचले स्तर करीबन अस्सी रुपए के अच्छे सपोर्ट्स है, इसके नज़दीक अगर मिलता है तो आपको लेने चाहिए, पर मेरे ख्याल से 86 87 लेवल्स ये निवेश करने की के लिए नहीं होंगे। 90 एक बहुत बड़ा बैरियर है, अगर 90 को क्रॉस करता है तो टेक्निकली एक बहुत बड़ा बाय बन सकता है।
फ्यूचर्स में इसका भाव देखिए, आपको कैश मार्केट में दिख रहा है ये 85 का भाव, लेकिन फ्यूचर्स में ज़्यादा तेज़ी से बिटाया लगता है। लोग वहाँ पर शॉर्ट पोजीशंस बनाते हुए आपको इस समय दिख रहे हैं। 82.35 के आसपास दिसंबर का कॉन्ट्रैक्ट इस समय ट्रेड हो रहा है। कैश मार्केट में ज़रूर 86 देखा दिख रहा है। किरण, लगता है कि यहाँ पर सेलर्स हावी होते हुए नजर आ रहे हैं उस ओएफएस से पहले?
बिल्कुल हेमंत जी, ये एक वैसे लॉन्ग टर्म चार्ट्स अगर देखते हैं तो लोअर टॉप लोअर बॉटम ही करते नजर आ रहे थे, पर अक्टूबर से अगर देखा जाए तो एक पुल बैक रैली थी, उस उसका प्राइस पैटर्न जो मैंने कहा इन्वर्टेड हेड एंड शोल्डर, उसके नेकलाइन के ऊपर गए थे, पर इतने अच्छे वॉल्यूम्स के साथ नहीं गए थे, इसलिए हमने ये बाय रिकमेंड भी नहीं किया था। और आज वापस एक बार उस नेकलाइन के नीचे जाते नजर आ रहे हैं, थोड़ा वीकनेस तो हावी है इस स्टॉक पे ऊपर, पर मेरे ख्याल से 80 एक अच्छा सपोर्ट है, 78 से 80 लेके, तो अगर ये पब्लिक इशू जो आने वाला है इसके अगर इससे अगर आपको कोई निवेश करना है तो 80 के करीब अगर निवेश करना चाहते हैं कोई तो इस स्टॉक में कर सकते हैं।
ओके, लेकिन निफ्टी में जिस तरह का हाल पिछले कुछ दिनों में देखा गया है 8533 पर आप क्या ट्रेड इनिशिएट करेंगे किरण? क्या कुछ और प्रेशर दिख रहा है या फिर the fact कि हम 8500 को आज के दिन होल्ड कर पा रहे हैं, आ, सब ठीक है, पॉजिटिव है?
हर्षद जी, हम बेसिकली एक नो ट्रेडिंग जोन में ट्रेड कर रहे हैं। एटी फाइव हंड्रेड लोअर एंड है और एटी फाइव एटी फाइव एक हायर एंड है। इसके दरमियान आपको कोई ट्रेड इनिशिएट नहीं करना चाहिए। अगर हमने देखा है तो एक्सट्रीम शॉर्ट टर्म चार्ट्स अगर देखते हैं तो हम थोड़े से लोअर टॉप लोअर बॉटम कर रहे हैं, यानी करेक्टिव रैली दिखाई दे रही है और हर एक अपमूव आपको बिकवाली की सलाह दे रही है। आ, वैसे भी मार्केट में कोई ट्रिगर नहीं है, अगला ट्रिगर जो है वो बजट है और बजट तो दो ढाई महीने दूर है। मीडियम टर्म आउटलुक अभी भी बुलिश है, पर अगर हम डेरिवेटिव डेटा देखते हैं, पीसीआर भी देखते हैं तो ज़्यादा ओवरलोडेड नहीं है, पॉइंट नाइन के करीब है। तो मेरे ख्याल से अभी मिड कैप और स्मॉल कैप की रैली चल रही है, कैचअप रैली है, और मेरे ख्याल से आज इन्वेस्टर्स को अगले कई दिन के लिए इन्वेस्टर्स ने इंडेक्स को ना देखते हुए स्टॉक स्पेसिफिक मूव्स देखने चाहिए।
बिल्कुल स्टॉक स्पेसिफिक एक्शन ही आज साफ तौर पर दिख रहा है। और एक स्टॉक जिसकी चर्चा हम कुछ देर पहले कर रहे थे, Patel Eng, जो तब 12-13 परसेंट ऊपर था, अब देखिए 18-19 परसेंट की बढ़त दिखा रहा है। वॉल्यूम्स देखिए इस पे 5 लाख के आसपास के 10 डे एवरेज वॉल्यूम्स होते हैं किरण इसमें, और आज देखिए करीब 36 लाख शेयर ट्रेड हो चुके हैं अब तक, दिन के हाईएस्ट लेवल पर ट्रेड हो रहा है। ये बताइए मुनाफा वसूली करने का ये सही समय है या फिर बीटीएसटी करना चाहिए इस स्टॉक में?
हाँ, अगर किसी ने नहीं लिया है हेमंत जी तो अभी भी ले सकते हैं, क्योंकि 115 एक बहुत बड़ा बैरियर था आज जो भारी भरकम वॉल्यूम्स के साथ उसको क्रॉस कर चुके हैं। तो 113 114 का स्टॉप लॉस लगा है और एक्सपेक्ट कर सकते हैं आपको कल तक, कल या परसों तक 135 के लेवल्स देखने को मिल जाने चाहिए।
और Jindal Steel & Power एक स्टॉक जिसमें हमने देखा एक अच्छा स्पाइक आज के सत्र में आया है 9% ऊपर, इधर आपकी क्या रणनीति रहेगी?
आ, मेरे ख्याल से ये एक बीटन डाउन स्टॉक है, ये डेड कैट बाउंस ही कहलाएगा। मेरे आ, मैं, मैं इसमें निवेश नहीं करने की सलाह दूंगा, आ, क्योंकि हर एक रैली जो हमने देखी है, अक्टूबर में भी देखी, नवंबर में भी देखी, जो रैली आती है वो सोल्ड ऑफ हो जाती है, यानी नए निवेश इस, निवेशक इसमें ट्रैप होते नजर आ रहे हैं। मेरे ख्याल से इस स्टॉक से दूर दूर रहना चाहिए जब तक आपको ट्रेंड रिवर्सल प्राइस पैटर्न नहीं देखने को मिलता।
और Bank Nifty को किस तरह से आप ट्रेड करेंगे? आज इंटरेस्टिंग पैटर्न देखने को मिला है जहां पीएसयू बैंकिंग शेयर ऊपरी दिन के हाई से नीचे आए हैं किरण, वहीं प्राइवेट बैंकिंग स्टॉक्स ने Bank Nifty को देखिए आज सपोर्ट देने का काम किया है। आईसीआईसीआई बैंक, एक्सिस बैंक जैसे स्टॉक्स में एक अच्छी बढ़त देखने को मिल रही है। तो कभी पीएसयू बैंक्स मदद करते हैं और जब वो बैक सीट पे आते हैं तो प्राइवेट सेक्टर के बैंक्स मदद करते हैं, और इसी के चलते आप देखिए आज फिर से एक नया लाइफ हाई Bank Nifty में लगा है। Bank Nifty को इन स्तरों पर खरीदेंगे या थोड़ा इंतजार करेंगे?
सी, हमने इसको खरीदने की सलाह करीबन सोलह पाँच सौ के करीब दी थी और हमने परसों ही इसके प्रॉफिट बुकिंग कर दिए थे।
मुझे याद है।
तो मेरे ख्याल से बहुत बड़ी रैली हो चुकी है, इधर से बहुत बड़ी अपेक्षा नहीं करनी चाहिए। हालांकि हम 19,000 के लेवल्स देख सकते हैं, पर लास्ट 200-300 पॉइंट को एक्सपेक्ट करना वो बहुत डिफिकल्ट हो जाता है, इसलिए लास्ट 200-300 पॉइंट ना भी मिले तो भी चलता है।
हम्म।
पर अगर कोई एग्रेसिव ट्रेडर है तो आ, मेरे ख्याल से 18,700 एक छोटा सा बैरियर है, वो अगर निकल जाता है तो आपको इजीली 19,000 के लेवल्स आपको छूने को देखने को मिल जाएंगे।
और टॉप बैंक क्या रहेगा ट्रेड के लिए?
सी प्राइवेट सेक्टर बैंक ही होगा कि uh, जहां पे हमने बेसिकली एक्सिस बैंक देखा है, IndusInd Bank है, फेडरल बैंक है, कोटक है, ये सारे के सारे Yes Bank है, ये सारे के सारे बहुत अच्छे आउट परफॉर्मर के तौर पे खरे उतरे हैं। और इसमें से सबसे अच्छा अगर बैंक देखते हैं तो इंडसइंड और Yes Bank की खरीदी करने के लिए सलाह होगी।
ओके, तो इंडसइंड यस जैसे स्टॉक्स एक आप परफॉर्मेंस अच्छा खासा आगे देते हुए दिखाई देंगे, लेकिन जो पूरा मार्केट में हम देख रहे हैं आज एक्शन बढ़ता हुआ दिखाई दे रहा है। फर्स्ट सोर्स जैसे काउंटर्स फिर एक्टिव हैं, ग्यारह परसेंट का इजाफा इधर, पीजीआर एनर्जी सिस्टम्स जैसे स्टॉक्स, उत्तम गालवा, मिड कैप में कई ऐसे काउंटर्स हैं जहां पर रन अवे मूव्स देखे गए। इनफैक्ट Suzlon के लिए भी आज का सत्र पॉजिटिव उभर कर आ रहा है। इनफैक्ट कुछ टैरिफ पॉलिसी चेंजेस आ सकते हैं रिन्यूएबल एनर्जी के लिए और उसी का इम्पैक्ट सुजलॉन में देखा गया। प्रॉब्लम यही है कि स्टॉक में लोग काफी फंसे हैं। अब चौदह पर आया है, क्या ऑप्शन मिलेगा एग्जिट करने का हायर ग्राउंड पर, या फिर इतना पैसा मिल रहा है तो एग्जिट कर ले?
बस एग्जिट कर ले हर्षदा जी, क्योंकि मेरे मेरे ख्याल से ऐसे स्टॉक से दूर दूर रहना ही अच्छा है, क्योंकि ट्रेंड भी खराब है और हर हायर लेवल्स पे जो जिन निवेशक ने 36, 32, 30 इन लेवल्स पे निवेश किया हुआ है वो एग्जिट रूट के लिए देखते नजर आएंगे।
चलिए, सर्किट लगा इस स्टॉक में फिलहाल आज।